दो बुजुर्गों दुआरा एक बेजुबान को बेरहमी से बीज सड़त पर डंडों से पीटने का ये वीडियो राजधानी दिल्ली के शहादरा इलाके का है जी उसी राजधानी दिल्ली का जहांके लोगों को बड़े दिलवालों का कहा जाता है लेकिन आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि एक कुट्टा गली में शांती से घूम रहा है तभी पीछे से दो अधेर उमर के लोग आते हैं और डंडे से बुरी तरहा कुट्टे को पीटना शुरू कर देते हैं एक के बाद एक डंडों की बौचार इस बेजुबान पर करने लगते हैं कुट्टा चीता है, चिलाता है, बचने के लिए भागने की कोशिश भी करता है लेकिन इंसान के भेश में इन हैवानों के अंदर से मानों इंसानियत मर चुकी थी आखिरकार डंडों की बेताहशा मार से कुट्टा वही दम तोड़ देता है और हद तो तब हो जाती है जब आसपास के लोग खड़े होकर अपनी आखों के सामने एक बेजुबान को दम तोड़ते देख रहे हैं पर किसी ने ना तो इन हैवानों को रोकनी की कोशिश की ना ही कुट्टे को बचाने की पर कहते हैं न कि उपर वाले की लाठी में आवाज नहीं होती इस मामले में भी कुछ ऐसा ही हुआ इस पूरी घटना का वीडियो एक CCTV में कैद हो गया और देखते ही देखते सोशल मीडिया पर काफी वाइरल होने लगा वीडियो वाइरल होने के बाद किसी भले इनसान ने इस मामले की शिकायत शहादरा थाने में की जिसके बाद पुलिस ने वीडियो की जाँच करना शुरू किया इसके बाद पता चला कि ये घटना दिल्ली शहादरा के रूतास्त नगर की है और डंडे से पीटने की वजहा इलाके में आवारा कुत्तों से परिशान होने को बताया जा रहा है बहराल इस मामले में पुलिस के मुताबिक सेक्शन 428 के तहट FIR दर्च करते हुए दोनों बुज़र्गों की पहचान कर ली गई है और आगे की कारवाई की जा रही है लेकिन राजधानी जैसे प्रोग्रेसिव राज्य में घटना एक जरूरी सवाल जरूर खड़ा करती है कि चाहे कोई बेजुबान जानवर ही क्यों न हो हैं तो हमारे समाज का हिस्सा ही ना तो कैसे हम किसी को पीट पीट कर मार सकते हैं वो भी कुत्तों को जो हमारे सोने के बाद हमारे घर की रखवाली करते हैं और जिने इनसान का सबसे वफादार जानवर भी कहा जाता है विरो रिपोर्ट दिल्ली तक कि अज़ पार जो हमारे मारे मारे में पारा सकते हैं तक आदार मुणाबनार्यक्ट जाग्ट लग्वान का सकते हैं तक रहते हैं तक रहते हैं